सुप्रभात प्यारे बच्चों, हमारी Hindi की पाठ्य पुस्तक का पाठ जो है चार चल रहा है, जो कि इब्न बतूता, जो कि अरबी के बहुत बड़े विद्वान लेखक थे, उन पर, उनके जूतों पर जो है लिखा गया है। ये एक हास्य कविता है और इस कविता में कवि ने जो है इब्न बतूता के जूतों का वर्णन किया है, उनके विषय में लिखा है। तो बच्चों, हमने इस कविता के जो हैं मौखिक प्रश्न, के लिखित प्रश्न और इसके साथ ही बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर भी किए थे। तो आज हम इन्हें पहले एक बार फिर से दोहराएंगे और फिर हम भाषा की बात करेंगे। तो पहला मौखिक प्रश्न है, कविता किसके विषय में है? दूसरा है, पैरों से क्या निकल गया था? तो इनके आंसर है, कविता किसके विषय में है? कविता इब्न बतूता के जूतों के विषय में है। तो इब्न बतूता के जूतों के विषय में। दूसरा है, पैरों से क्या निकल गया था? पैरों से क्या निकल गया था? जूता। पैरों से जूता निकल गया। फिर है इसके लिखित प्रश्न उत्तर। इसमें पहला है, तूफान आने पर हवा ने क्या किया? दूसरा है, जूता उड़कर कहाँ पहुंच गया था? तीसरा है, इब्न बतूता क्या मल रहे थे? ये तीन इसके जो हैं लिखित प्रश्न उत्तर हैं, जिनके उत्तर कुछ इस प्रकार हैं। तूफान आने पर हवा ने क्या किया? तूफान आने पर हवा नाक और कान में घुस गई थी। किसके घुस गई थी? इब्न बतूता के। दूसरा है, जूता उड़कर कहाँ पहुंच गया था? जूता उड़कर जापान पहुंच गया था। तो जूता उड़कर कहाँ पहुंच गया था? जापान। इब्न बतूता क्या मल रहे थे? इब्न बतूता जो थे वो अपने नाक और कान मल रहे थे। और क्यों मल रहे थे? क्योंकि उनमें मिट्टी घुस गई थी। इसी के साथ हमने इसके बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर किए थे, जिनमें आपको प्रश्न दिए हुए हैं और उसके चार विकल्प दिए गए, तो आपने सही पे सही का चिन्ह लगाना था। पहला है, इब्न बतूता के पैर में क्या था? क जुराब, ख चप्पल, ग जूता। तो बच्चों, इब्न बतूता के पैर में क्या था? इब्न बतूता के पैरों में जूता था।
सभी को याद होगा, इब्न बतूता के पैरों में क्या था? जूता। फिर दूसरा प्रश्न है, तूफान की हवा कहाँ घुस गई थी? तूफान में जो मिट्टी भरी हवाएं थी वो इब्न बतूता के कहाँ घुस गई थी? क कान में, ख नाक में, ये ग दोनों में। तो इब्न बतूता के कान और नाक में तूफान की हवा घुस गई थी। तो कहाँ घुस गई थी? दोनों में। ग है इसका सही विकल्प, तो उस पे हम सही का चिन्ह लगाएंगे। फिर है तीसरा, जूता उड़कर कहाँ पहुंच गया था? क जापान, ख ईरान, ग पाकिस्तान। तो जूता उड़कर कहाँ पहुंच गया था? जापान। तो जापान पे हम सही का चिन्ह लगाएंगे। फिर है चौथा, इब्न बतूता किसकी दुकान पर गया? नाई की, ख मोची की, ग धोबी की। तो इब्न बतूता किसकी दुकान पर गया था? मोची की, जूता बनाने वाले की दुकान पर गया था। तो ये इसके बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर थे। इसके बाद हमें कुछ पंक्तियां जो हैं कविता की दी गई थी जिन्हें हमें पूरा करना था, जिसमें पहली है इब्न बतूता डैश, फिर डैश पड़े तूफान में, थोड़ी हवा डैश में घुस गई, थोड़ी घुस गई कान में। तो इब्न बतूता पहन के जूता, तो पहली लाइन में क्या आएगा? पहन के जूता। फिर दूसरी लाइन देखिए, डैश पड़े तूफान में निकल, तो कौन सा शब्द आएगा यहाँ पे? निकल पड़े तूफान में, थोड़ी हवा नाक में घुस गई, तो यहाँ आएगा नाक, नाक में घुस गई, थोड़ी घुस गई कान में। इब्न बतूता पहन के जूता निकल पड़े तूफान में, थोड़ी हवा नाक में घुस गई, थोड़ी घुस गई कान में। तो इस तरह ये पंक्तियां हमने जो है पूरी करनी थी। आज हम बात करेंगे भाषा की। तो आपको जो है शब्दों की वर्तनी शुद्ध करके शब्दों को पुनः लिखना है, यानी कि जो आपको शब्द दिए गए हैं उसमें क्या गलतियां हैं, मात्राओं की क्या गलती है, उन मात्राओं को ठीक करके आपने पुनः से उन्हें लिखना है। जैसे कि पहला दिया गया है तूफान, तो तूफान होता है, यानी कि तूफान में जो है बड़ी ऊ की मात्रा आएगी। त को जो त वर्ण है उसको कौन सी मात्रा आएगी? बड़े ऊ की मात्रा। तूफान, या ना ऐसे तो नहीं बोलते तूफान, नहीं, तूफान, तो बड़े ऊ की मात्रा जो है त वर्ण में आएगी, तो तूफान। फिर है जापान, जापान नहीं होता जापान, तो ज को आ की मात्रा लगकर आप उसको ठीक करके पुनः लिखेंगे।
जा को आ की मात्रा, जा पान। फिर है तीसरा दुकान, दुकान नहीं होता, दुकान, यानी कि द को जो है छोटे उ की मात्रा और कान। फिर चौथा है बतूता, बतूता नहीं होता, बतूता, यानी कि त को जो है बड़े उ की मात्रा आएगी। तो ब त त को बड़े उ की मात्रा, फिर त आ, बतूता। तो बच्चों ये थी कि वर्तनी को हमने शुद्ध करना है और उसको पुनः लिखना है। मात्राओं में कहाँ कहाँ गलती है और आपने ये कठिन शब्दों में भी किए होंगे तो आप इन्हें पुनः कीजिए और मुझे भेजिए। फिर है दूसरी एक्सरसाइज, इसमें आपने क्या करना है, नीचे दिए गए शब्दों से वाक्य बनाइए। आपको इस पोयम में से, इस कविता में से कुछ शब्द दिए गए हैं, जैसे हवा, नाक, तूफान, जूता, दुकान। आपने इन वा इन शब्दों से जो है वाक्य बनाने हैं, जिन्हें हम सेंटेंस बोलते हैं इंग्लिश में। तो जैसे हवा है तो आज हवा ठंडी है। इस तरह आपने इन शब्दों का प्रयोग करते हुए जो है पूरा पूरा जो है वाक्य बनाने हैं। नाक, हम हमारे एक नाक होती है, या नाक से आप कोई दूसरा शब्द वाक्य जो है बना सकते हैं। तूफान, जूता और दुकान। इसी तरह आप जो है इन जितने भी आपको ये शब्द दिए गए हैं पांच, इन पांच पर जो है आप वाक्य बनाएंगे और मुझे भेजेंगे। तो बच्चों मैं आशा करती हूँ कि आपको ये दोनों अभ्यास कार्य जो है समझ आए होंगे। पहला तो था कि आपने वर्तनी को शुद्ध करके लिखना है, आपने जो मात्राएं गलत लगी हुई हैं उनको ठीक करना है और फिर से पुनः लिखकर भेजना है। और दूसरा है वाक्य बनाने हैं। आपको ये पांच शब्द दिए गए हैं, आपने इन पांच शब्दों पर एक शब्द पर एक वाक्य जो है लिखना है और मुझे भेजना है। तो चलिए बच्चों, इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देती हूँ। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।